भारत में लोकसभा चुनाव की वोटिंग खत्म हो चुकी है और मंगलवार को आने वाले नतीजों से पहले Exit Poll भी सामने आ चुके हैं, जिसमें भाजपा एक बार फिर बड़े बहुमत से जीतती नजर आ रही है। Exit Poll में बताया जा रहा है कि भाजपा और गठबंधन पार्टियों को 361 से लेकर 401 तक सीटें मिल रही हैं। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में लोकसभा चुनाव की कवरेज पूरी दुनिया की मीडिया कर रही है और Exit Poll पर भी दुनिया के सभी बड़े अखबारों, न्यूज वेबसाइटों ने रिपोर्ट प्रकाशित की है। रूस, ब्रिटेन, चीन, Pakistan, बांग्लादेश, यूएई समेत कई देशों की मीडिया ने Exit Poll के नतीजों को प्रमुखता से कवर किया है। ब्रिटेन के बड़े अखबार the guardian ने सोमवार 3 जून को प्रकाशित एक रिपोर्ट में कहा, भारत में चल रहे चुनाव के मतदान खत्म हो चुके हैं और Exit Poll में अनुमान लगाया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐतिहासिक रूप से तीसरा कार्यकाल जीतेंगे। The guardian ने आगे लिखा कि भारत के इतिहास का सबसे लंबा और सबसे बड़ा चुनाव, जिसमें लगभग 1 अरब मतदाता थे, अप्रैल में शुरू हुआ था। अखबार ने लिखा कि चुनाव लंबा चला, जिस दौरान भारत में भयानक गर्मी देखने को मिली, जिसमें दर्जनों लोगों और मतदान अधिकारियों की मौत हो गई। अखबार आगे लिखता है, शनिवार रात को आए Exit Poll के नतीजों में मोदी और उनकी भारतीय जनता पार्टी एक बड़ी जीत की तरफ बढ़ रहे हैं। वो संसद में बहुमत के लिए जरूरी 2/3 सीटों से भी आगे निकलते दिख रहे हैं। ये हिंदू राष्ट्रवादी नेता मोदी के लिए ऐतिहासिक जीत होगी, जिन्होंने भारत के धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र में महत्वपूर्ण तरीके से बदलाव किया है। जवाहरलाल नेहरू के बाद अब तक कोई भी प्रधानमंत्री लगातार तीसरी बार चुनाव नहीं जीता है। वहीं ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन यानी बीबीसी ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि Exit Poll के नतीजे बताते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने वाले हैं। साथ ही बीबीसी ने विश्लेषकों के हवाले से यह भी कहा है कि अलग-अलग न्यूज एजेंसियों की तरफ से जारी Exit Poll पूर्व में गलत भी साबित होते रहे हैं। रिपोर्ट में लिखा गया है कि सरकार बनाने के लिए भारत में किसी भी पार्टी या गठबंधन के पास लोकसभा की 543 सीटों में से 2/3 यानी 272 सीटें मिलना जरूरी है। वहीं चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है कि Exit Poll के नतीजों से पता चलता है कि प्रधानमंत्री मोदी लगातार तीसरी बार जीत हासिल करने वाले हैं। एक्सपर्ट्स के हवाले से चीनी अखबार ने लिखा कि मोदी जीत के बाद अपनी घरेलू राजनीति और विदेशी नीति में कोई बदलाव नहीं करेंगे और भारत के आर्थिक विकास को बढ़ावा देने की अपनी कोशिश जारी रखेंगे। ग्लोबल टाइम ने एक्सपर्ट के हवाले से आगे लिखा, चुनाव जीतने के बाद मोदी का ध्यान इस बात पर होगा कि भारत America और चीन के बाद दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बने। मोदी डिप्लोमेटिक तरीके से विश्व में भारत का प्रभाव बढ़ाने की कोशिश करेंगे।
वहीं रूस के सरकारी ब्रॉडकास्टर रसिया टीवी ने भी Exit Poll के नतीजों पर एक रिपोर्ट छापी है। आरटी ने लिखा कि विभिन्न Exit Poll के नतीजों में बताया गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पार्टी भारत के राष्ट्रीय चुनाव में भारी बहुमत से लगातार तीसरी बार सरकार बनाने जा रही है। आधिकारिक रूप से मतगणना 4 जून को की जाएगी और तब चुनाव के नतीजे आधिकारिक रूप से घोषित किए जाएंगे। आरटी ने लिखा, मोदी की ये जीत ऐतिहासिक होने वाली है क्योंकि भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के बाद कोई भी प्रधानमंत्री लगातार तीसरी बार पीएम नहीं बना। नेहरू लगभग 17 सालों तक सत्ता में रहे थे। वहीं Pakistan के प्रमुख अखबार डॉन ने लिखा कि दो Exit Poll का सारांश निकाला जाए तो भारत की सत्ताधारी नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस यानी एनडीए लोकसभा की 543 सीटों में से 350 सीटें जीतती नजर आ रही है। बहुमत के लिए 272 सीटों की जरूरत होती है। डॉन ने आगे लिखा, कांग्रेस के नेतृत्व वाले इंडिया गठबंधन को लेकर Exit Poll में कहा जा रहा है कि गठबंधन 120 सीटें जीतेगा। भारत में Exit Poll का रिकॉर्ड खराब रहा है क्योंकि चुनाव के नतीजे अक्सर उन्हें गलत साबित करते रहे हैं। विश्लेषकों का कहना है कि भारत जैसे बड़े और विविधता भरे देश में Exit Poll के जरिए चुनाव नतीजों का अनुमान लगा पाना एक बड़ी चुनौती है। वहीं बांग्लादेश के प्रमुख अंग्रेजी अखबार the daily star ने Exit Poll पर आधारित अपनी खबर को शीर्षक दिया है, भारत के विपक्ष ने Exit Poll के अनुमान को खारिज किया। The daily star की रिपोर्ट में कहा गया कि भारत के विपक्षी नेताओं ने उन Exit Poll के अनुमानों को गलत बताया जिसमें दावा किया गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर सत्ता की कुर्सी संभालेंगे। तो फिलहाल ये थी वो खबर जो पूरे विश्व की मीडिया ने भारत के Exit Poll को लेकर कवर किया है और दावा किया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर सत्ता की कुर्सी पर बैठेंगे। हालांकि नतीजे 4 जून को आएंगे और तभी फैसला होगा कि भारत की जनता ने किसे जनादेश दिया है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी अन्य अपडेट्स के लिए देखते रहिए स्टोरी हाउ.